हेलो फैमिली, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Munna kitchen में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं झींगा कड़ी बनाने की बहुत ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग रेसिपी और साथ ही साथ काफ़ी इजी रेसिपी है। तो विनती करूँगी वीडियो को पूरा देखें, साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। तो झींगा कड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल में साफ़ किए हुए झींगे को ऐड कर देंगे, स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। साथ ही हमने इसमें एक नींबू का रस ऐड किया हुआ है। अब हम इसे चम्मच की सहायता से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसे साइड में लगभग आधे घंटे के लिए मैग्नेट होने के लिए रख देंगे। आधे घंटे के बाद अब हम एक पैन पे लगभग तीन बड़े चम्मच तेल को गर्म होने के लिए रख देंगे। थोड़ी देर के बाद तेल गर्म हो चुका है, मैग्नेट किए हुए प्रॉन्स को ऐड कर देंगे। अब हम इसे लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से भून लेंगे ताकि आपको खाने में और भी मज़ा आए। लगभग तीन मिनट अच्छी तरह से भुनने के बाद अब हम गैस की आंच बंद करके इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। साथ ही में अब हम एक कढ़ाई में लगभग तीन बड़े चम्मच तेल को गर्म होने के लिए रख देंगे। तेल गर्म हो चुका है, कटे हुए कड़ी पत्ते को ऐड कर देंगे। साथ ही में अब हम इसमें रफली कट किए हुए कांदे को ऐड कर देंगे। कांदा ऐड करने के बाद अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और लगभग तीन से चार मिनट तक अच्छी तरह से भून लेंगे जब तक कि आपका कांदा अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। साथ ही में अब हम एक मिक्सी जार लेंगे, उसमें हम लहसुन की कलियाँ ऐड कर देंगे। रफली चॉप करके अब हम इसमें अदरक भी ऐड कर देंगे। अदरक ऐड करने के बाद रफली चॉप करके दो से तीन बड़े टमाटर को भी ऐड कर देंगे। टमाटर ऐड करने के बाद अब हम इसका ढक्कन लगा के पेस्ट तैयार कर लेंगे। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं पेस्ट बनके एकदम अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। साथ ही साथ हमने जो कांदे को फ्राई होने के लिए रखा था वो भी अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हम इसमें तैयार किए हुए पेस्ट को ऐड कर देंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से भून लेंगे ताकि हमारा टमाटर, लहसुन, अदरक जो है अच्छी तरह से भुन जाए और आपको खाने में और भी मज़ा आए। अब हम एक बॉल ले लेंगे, स्वाद अनुसार मिर्ची पाउडर ऐड कर देंगे। एक बड़ा चम्मच प्रॉन्स कड़ी मसाला ऐड कर देंगे। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। साथ ही में इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे।
दो चम्मच धनिया जीरा पाउडर ऐड कर देंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका थिक पेस्ट तैयार कर लेंगे और इसे चम्मच की सहायता से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसे साइड में रख देंगे। लगभग दो मिनट अच्छी तरह से भुनने के बाद स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे हम इसमें और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसे लगभग दो मिनट और भून लेंगे। दो मिनट अच्छी तरह से और भुनने के बाद अब हम इसमें तैयार किए हुए मसाले के पेस्ट को ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसे लगभग तीन से चार मिनट तक अच्छी तरह से भून लेंगे जब तक मसाला अच्छी तरह से भुन ना जाए। लगभग चार मिनट अच्छी तरह से मसाला भुनने के बाद आप देख सकते हैं मसाला भुन के अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। अब हम इसमें पानी को ऐड कर देंगे। पानी आप आपके अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। अगर आप रोटी के साथ खा रहे हैं तो कम पानी ऐड कीजिए, चावल के साथ खा रहे हैं तो ज़्यादा पानी ऐड कीजिए। पानी ऐड करने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और लगभग दो मिनट के लिए पकने देंगे। दो मिनट अच्छी तरह से पकाने के बाद अब हम इसमें पैन फ्राई किए हुए प्रॉन्स को ऐड कर देंगे। प्रॉन्स को ऐड करने के बाद अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और लगभग एक से दो मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे ताकि आपका जो मसाला है वो झींगे के अंदर अच्छी तरह से जा पाए और आपको खाने में और भी मज़ा आए। लगभग दो मिनट पकाने के बाद अब हम इसमें बारीक कटे हुए हरे धनिए को ऐड कर देंगे और गैस की आंच बंद कर देंगे। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो इसी के साथ आप देख सकते हैं आपका झटपट झींगा कड़ी बनके एकदम अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। साथ ही इसका कलर काफ़ी बेहतरीन आया। अगर रेसिपी पसंद आई रहेगी तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।